अब ऐसा कहना सच में गलत नहीं होगा कि जस्टिन ट्रूडो कनाडा के लंका दहन करने वाले हैं। एक प्रधानमंत्री जिसे अपने राष्ट्र को संवार कर सबसे आगे ले जाने के लिए चुना जाता है, वही अगर अपने मुल्क को अपने स्वार्थ के लिए इस्तेमाल करने लगे तो उस राष्ट्र की नैया डूबने में कितनी देर लगती है। ऐसा इसलिए बोलना पड़ रहा है क्योंकि भारत ने आज कनाडा पे ऐसी कार्यवाही कर दी है कि कैनेडियन लोग अब रोने लगेंगे और खालिस्तानियों की तो गर्दन पकड़ ली है, ऐसा मान के ही चलिए। तो बहुत ही बढ़िया खबर है, चलिए इसे विस्तार से समझते हैं। देखिए, आपको याद होगा बीते रविवार को कनाडा के जीटीए यानी ग्रेटर टोरंटो एरिया में कुछ खालिस्तानी समर्थकों ने हिंदू मंदिर पर हमला किया। अब यह हमला तब किया गया जब मंदिर में भारतीय कॉन्सुलेट के अधिकारी एक कैंपेन चला रहे थे। हालांकि ये कैंप किस विषय को लेकर चलाया जा रहा था ये तो नहीं पता, लेकिन जब भारतीय लोग वहां पर मौजूद होकर कैंप को संबोधित कर रहे थे तो सैकड़ों की तादाद में वहां खालिस्तानी समर्थक आते हैं, सबको धमकाते हैं, फिर स्टील के रॉड और डंडे दिखाकर मारने की कोशिश करते हैं। भारतीय कॉन्सुलेट के अधिकारी को गाली गलौज भी की गई और इससे भी उनका जी नहीं भरा तो फिर इन खालिस्तानियों ने मंदिर पर हमला करते हुए वहां तोड़फोड़ करनी शुरू कर दी। अब इसी घटना के बाद कनाडा और भारत के बीच सियासी हंगामा खड़ा हो चुका है, बल्कि भारत ने कनाडा को आड़े हाथों ले लिया। देखिए स्क्रीन पे आप जो ये आर्टिकल देख रहे हैं उसे हिंदुस्तान लाइव ने जारी किया है, जिसके मुताबिक भारत ने कनाडा में अपने सभी कैंप रद्द करने के आदेश दे दिए हैं। खबर के मुताबिक कनाडा से बिगड़ते रिश्ते और सुरक्षा खतरों के बीच भारत ने कनाडा में अपने कई दूतावास कैंपों को रद्द करने के आदेश जारी किए हैं, क्योंकि भारत के अनुसार जस्टिन ट्रूडो की सरकार अब इतनी भी भरोसे लायक नहीं रही कि वो हमारे एक दूतावास के कैंप को तक सुरक्षा दे सके। पहले तो सिर्फ भारतीय लोगों को टारगेट किया जा रहा था, लेकिन अब ये खालिस्तानी सीधे दूतावास, उसके कैंप और मंदिरों पर लगातार हमले कर रहे और जस्टिन सरकार इनके लिए मुंह से एक शब्द नहीं निकाल रही। भारत सरकार के मुताबिक आज की तारीख में कनाडा में अगर कोई सुरक्षित होगा तो वे है सिर्फ एक खालिस्तानी और कोई नहीं, खुद कैनेडियन नागरिक भी नहीं। इसलिए जस्टिन सरकार पे भरोसा ना करते हुए हम अपने सारे कैंप कनाडा में रद्द करवा रहे और कनाडा के भी कोई दूतावासी कैंप भारत में नहीं चलेंगे। इसके अलावा और एक न्यूज़ ये निकल कर आई है कि भारत ने पूरे 10 साल के लिए कैनेडियन लोगों के लिए अपना टूरिस्ट वीज़ा बंद करने का फैसला ले लिया है। खबर के मुताबिक भारत सरकार ने मल्टीपल एंट्री वीज़ा पर अपनी नीति में बड़ा बदलाव करते हुए 10 वर्ष वाले पर्यटक वीज़ा को बंद करने का फैसला लिया है, जिससे कि कनाडा से भारत आने वाले लोगों को परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। इस पर मीडिया को संबोधित करते हुए भारतीय विदेश विभाग ने साफ-साफ कहा है कि जब तक कैनेडियन सरकार इन खालिस्तानी तत्वों पर उचित कार्यवाही नहीं करती तब तक ये वीज़ा नियम कनाडा के लिए लागू रहेंगे और इसके बावजूद भी अगर कैनेडियन सरकार नहीं सुधरती तो हम और कड़े कदम उठाने पे मजबूर हो जाएंगे। ये कनाडा की ट्रूडो सरकार याद रखे।
क्योंकि फ़िलहाल एक खालिस्तानी भारतीयों को कुछ ज़्यादा ही परेशान करने लगे हैं। जय हिंद।